श्री सद्गुरु देवाय नमः। भाइयों बहनों, ram से बड़ा ram का नाम है। ram नाम से कुछ भी दुर्लभ नहीं। कलयुग में यह महा औषधि है। जिसने भी इस औषधि का सेवन किया, उसके जीवन के शारीरिक, मानसिक और आर्थिक संकट स्वतः ही नष्ट हो जाते हैं। कलयुग ने स्वयं प्रकट होकर हमारे सदगुरु भगवान कृपा पुरुषोत्तम जी के समक्ष कहा था कि वह केवल ram नाम का लोहा मानता है। ram नाम से सब कुछ सुलभ है। एक बार विश्वास करने की जरूरत है। अगर विश्वास दृढ़ हो गया तो हम आप वह सभी कुछ पा सकते हैं जिसकी कभी कल्पना भी नहीं की जा सकती है। कलयुग में ऐसे तमाम भक्त हुए हैं जिन्होंने ram नाम के सहारे भवसागर तक पार कर लिया। लोग कहते हैं अभी हमारी उम्र ही क्या है, बुढ़ापे में भजन करेंगे। आपको बुढ़ापा देखने को मिलेगा क्या, इसकी कोई गारंटी है? जिसके, जिसने जीवन में कभी भजन नहीं किया तो क्या बुढ़ापे में भगवान की स्मृति रह जाएगी? काल तो हर समय सर पर खड़ा है। जीवन का कौन सा पल आखिरी हो कह नहीं सकते। अगर नाम जप नहीं किया तो शुरू कर दें। नाम महाराज की शरण में जाएंगे तो सदगुरु भी मिल जाएंगे। विश्वास करके तो देखें। सभी संत महापुरुष ram नाम की महिमा का बखान करते हैं। कुछ तो है ना इस ram नाम में। आज जो कथा सुनाने जा रहा हूँ वह उत्तर प्रदेश से Gokul Bhawan Ayodhya यूट्यूब परिवार की सदस्य तृप्ति जी ने भेजी है। उनके जीवन में नाम महाराज जी की कृपा का कैसा कैसा अनुभव हो रहा है, यह जानकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। आज वही कथा यह दास आपके सामने प्रस्तुत कर रहा है। इस कथा को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक अवश्य देखिएगा। इसके साथ ही यदि आप राधा नाम की महिमा, बांके बिहारी जी की कृपा और वृंदावन से जुड़ी सत्य कथा का आनंद लेना चाहते हैं तो हमारे दूसरे चैनल अच्युत प्रभात को जरूर देखें। तृप्ति जी ने बताया कि गुरुजी, नाम जपने से जीवन बहुत सरल हो जाता है। जीवन में जो आनंद आता है उसको शब्दों से बयां नहीं किया जा सकता। गुरुजी, भगवत कृपा से जीवन में ऐसे ऐसे चमत्कार होते हैं जिसको कोई समझ नहीं पाता। गुरु गुरुजी, कलयुग में नाम से बढ़कर कुछ नहीं। तभी तो श्री तुलसीदास जी ने भी कहा है, कलयुग केवल नाम आधारा। जीवन में चाहे जितने भी संकट आ जाएं, किंतु नाम जप से सब कुछ ठीक हो जाता है। गुरुजी, आप जो ram नाम के प्रताप से जुड़ी सत्य कथाएं बताते हैं, जिनको लोगों ने अपने जीवन में अनुभव भी किया है, उसको सुनकर लोगों के जीवन में नाम जपने की प्रेरणा मिल रही है। आप जो कार्य कर रहे हैं वह बहुत ही सराहनीय कार्य है। आप सीधे लोगों को नाम से जोड़ रहे हैं गुरुजी, जिससे लोगों के जीवन में आनंद मिल रहा है।
मुझे भी आपने सीताराम नाम का दान देकर मेरे जीवन का उद्धार कर दिया। गुरुजी, आज मैं अपने जीवन के कुछ अनुभव आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसको सुनकर लोगों के अंदर नाम जप की प्रेरणा मिलेगी। गुरुजी, मेरा नाम तृप्ति है, मैं उत्तर प्रदेश की रहने वाली हूँ। मेरे परिवार में मेरे पति, बच्चे और मेरी सास हैं। हमारे घर में धार्मिक माहौल शुरू से ही रहा है। नाम जप के कुछ अनुभव हमको और हमारे परिवार वालों को हुए हैं, उसके बारे में बता रही हूँ। कुछ समय पहले की बात है, हमारे घर के सामने शिव जी का मंदिर है, जहाँ मानस का पाठ होता है। यह शाम चार बजे से छः बजे तक होता था। मेरी सास वहाँ हर चौपाई का अर्थ लोगों को समझाती थी, जिसको सुनने के लिए बहुत लोगों की भीड़ इकट्ठा हो जाती थी। मेरी सास इतने आसान शब्दों से समझाती थी कि जो सभी लोग पसंद करते थे। एक दिन जब वो मंदिर गई तो उन्होंने मेरे बेटे से कहा कि पापा कहाँ हैं? तो उसने कहा कि पापा तो ऑफिस आज बारह बजे चले गए थे। मेरी सास ने कहा, यह कैसे हो सकता है? दो बजे के करीब वह मेरे कमरे में आया था, उस समय मैं मोबाइल चला रही थी, तो उसने कहा था कि मम्मी आप तैयार हो, होने लगिए, आपको मंदिर जाना है। तो सास ने कहा कि अभी थोड़ा समय है। उसके बाद सास मोबाइल चलाने लगी। जब यह बात मुझको बताई गई तो मैंने कहा वह तो आज लेट गए थे, वरना रोज़ दस बजे चले आते थे, आज बारह बजे गए हैं। तो आपको कौन, आपके पास कौन आया था? तो सास बोली मेरे पास तो वही आया था, मैंने उससे बात हुई, मैंने उसको देखा है, तो ये कैसे हो सकता है? मैंने उनसे कहा कि हो सकता है हनुमान जी का, हनुमान जी उनका रूप धर कर आपको बुलाने आए थे, क्योंकि हनुमान जी को राम कथा बहुत पसंद है। यह किसी चमत्कार से कम अनुभव नहीं था। गुरुजी, एक दिन मेरी रसोई में गैस सिलेंडर ख़त्म हो गया तो मैं इंडक्शन चूल्हे पर खाना बनाई थी। मेरी नंद और नंदोई आने वाले थे, जो कि काफ़ी पैसे वाले हैं, उनको थोड़ा अपने पैसों का घमंड भी है। मेरा नाम जब तो चलता ही रहता था। मैंने भगवान से कहा कि जब तक वो रहे तब तक बिजली ना जाए, वरना इंडक्शन चूल्हा नहीं जलेगा तो खाना कैसे बनेगा, और ये लोग बाद में गलत बातें बोलेंगे। प्रभु मेरी लाज रखना। जैसे ही वो लोग आए तुरंत बिजली चली गई। मेरा तो काटो खून नहीं, अब क्या होगा। मैं घबराई गई कि अब क्या करूं। मैंने सोचा कि एक काम करते हैं, सिलेंडर हिला के लगा कर देखते हैं, शायद तली में जो गैस हो उसे चाय तो कम से कम बन जाए। गुरुजी मैंने वही किया, गैस जल गई। गुरुजी मेरा गैस सिलेंडर जो कि ख़त्म हो चुका था वह काम करने लगा। मैंने पूरा चाय ही नहीं बनाई, मैंने पूरा खाना बनाया। यही नहीं गुरुजी, वो खाली सिलेंडर मेरा एक महीने तक हमारे घर पे खाना बनाता रहा। मेरे पति को भी विश्वास नहीं हुआ, क्योंकि उन्होंने खुद देखा था कि सिलेंडर एकदम ख़त्म हो चुका था। गुरुजी जिस दिन भरा सिलेंडर घर आ गया उसी दिन उस सिलेंडर ने काम करना बंद कर दिया। यह नाम जब कही तो प्रताप कहेंगे कि खाली सिलेंडर एक माह तक चला।
गुरुजी, एक घटना और है, यह कोरोना काल की बात है। उस समय हमारे पास पैसे की बहुत तंगी थी, किंतु अपने बेटी की फ़ीस जमा करनी थी। समझ में नहीं आ रहा था कि फ़ीस कैसे जमा करें। मेरी बेटी की एक सहेली थी, उसने कुछ पैसे जोड़े थे। उसने मेरी बेटी से कहा कि फ़ीस मैं जमा कर देती हूँ, तुम एक माह में मेरा पैसा लौटा देना, जिससे कि मेरा भी काम हो जाएगा। मेरी बेटी ने अपनी फ़ीस जमा कर दी। समय गुजरता जा रहा था, किंतु पैसे का कोई भी इंतजाम नहीं हो रहा था। एक दिन उस सहेली ने कहा कि कल मुझे पैसे की ज़रूरत है, तुम कल पैसा दे देना। गुरुजी, बेटी ने जब मुझको बताया तो मेरी समझ में नहीं आया था कि मैं क्या करूं, पैसे कहाँ से लाऊं। मैंने मन ही मन प्रभु से प्रार्थना करी कि प्रभु, आप तो सब कुछ जानते हो, इस मुसीबत से आप ही बाहर निकाल सकते हो, हमारी मदद करें। गुरुजी, अगले दिन जब वह सहेली पैसा लेने आई तो अचानक मेरे पति के एक दोस्त आए और जितना पैसा मुझको देना था उतना पैसा देते हुए बोले, यह दे दीजिएगा और बोलिएगा उनसे कि वापस करने की ज़रूरत नहीं है। मैं एकदम अवाक रह गई कि प्रभु कैसे कैसे भक्तों की मदद करते हैं। गुरुजी, इसके अलावा मेरे जीवन में नाम जप के बहुत से अनुभव हुए हैं जिसको मैं यहाँ नहीं बता सकती। मैं बस इतना कहना चाहती हूँ कि जो भी भाव और विश्वास के साथ नाम जप करेगा उस पर नाम महाराज की कृपा होकर रहती है। मेरे जीवन में जो भी अनुभव हुए हैं और हो रहे हैं वह सभी नाम महाराज जी की कृपा का ही फल है। गुरुजी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद जो कि आप लोगों को नाम जप से जोड़कर उनके अंदर प्रभु के लिए प्रेम को उत्पन्न कर रहे हैं, जिससे उनका कल्याण हो रहा है। गुरुजी, आप ऐसे ही सभी का मार्गदर्शन करते रहिएगा, अपना आशीर्वाद ऐसे ही सभी पर बनाए रखिएगा। जय जय सीताराम। भाइयों बहनों, आपने देखा नामुमकिन भी नाम जप से मुमकिन हो जाता है। आप अगर नाम महाराज जी की शरण में आ जाते हैं तो आपका कल्याण होकर रहेगा। निरंतर नाम जप आपको परमात्मा तक से मिला देगा। आपको कथा अच्छी लगी हो तो कमेंट में जय श्री राम लिखना मत भूलिएगा, जिससे दास का मनोबल लगातार बढ़ता रहे और अच्छे प्रेरणादायक वीडियो आपको प्रस्तुत करता रहूं। जय जय सीताराम।